Hello investors and traders, welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। आज के इस एपिसोड में यहाँ पे हम लोग बात करेंगे EKI energy services के बारे में। तो यहाँ पे पहले हम लोग कंपनी के फंडामेंटल्स देखते हैं, अपडेट लेते हैं काफ़ी समय के बाद। यहाँ पे काफ़ी समय हो गया इस कंपनी को डिस्कस किए, तो थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है बीच बीच में चेक कर लेना कंपनी का स्टेटस, और फिर हम चार्ट पे चलते हैं और देखते हैं क्या हम लोग को यहाँ पे किसी भी तरह की फ्रेश बाइंग की अपॉर्चुनिटी मिल सकती है कि नहीं। यहाँ पे कंपनी के अंदर देखो, आप लोग को याद होगा पिछले बार भी हमने बताया था कि इसके साथ हम उदास क्यों है कंपनी के अंदर। रीज़न बहुत सिंपल था कि रीज़न यहाँ पे अगर देखो तो अचानक से यहाँ पे कंपनी का जो एक यहाँ पे प्रॉफिट ग्रोथ देखने के लिए मिला है, ये हमने एक तरह से पता चला कि सिर्फ एक कंपनी की वजह से बढ़ रही है। कंपनी की यहाँ पे रिजल्ट इस वजह से होता क्या है, जब एक कंपनी पे डिपेंडेंट रहती है कंपनी, एक सर्टेन कंपनी पे, तो उससे अचानक से रिजल्ट तो बढ़ जाता है, लेकिन उससे प्रॉब्लम ये आती है कि फिर उसके बाद एक तरह से वो स्टेपिंग स्टोन की तरह ही बना रह जाता है, फिर उसके बाद वो फ्लैट हो जाता है। मतलब एक होता है स्टेयर, स्टेयर्स में हमेशा आप स्टेक एक स्टेप आगे बढ़ते रहते हो, उसके अंदर सेल्स आपकी कंटिन्यूअस बढ़ती रहती है। ऐसी केस के अंदर होता क्या है कि एक बार को आपको ना कंपनी के अंदर सेल्स बढ़ावट देखने को मिल गई, यहाँ पे बहुत अच्छा यहाँ पे प्रॉफिट ग्रोथ देखने के लिए मिल गया, बट उसके बाद कंपनी साइलेंट हो जाती है। फिर 18,000 करोड़ पे मान लो कि अटकी रह जाएगी, या होगा तो बहुत होगा 100 करोड़ 50 करोड़ बढ़ जाएगी, उससे ज़्यादा नहीं बढ़ेगी। तो उससे थोड़ा सा एक डिसअपॉइंटमेंट आती है कंपनी के अंदर, फॉल बहुत ज़्यादा देखने के लिए मिल जाता है। तो यहाँ पे एक ये चीज़ था यहाँ पे। दूसरी चीज़ यहाँ पे देखोगे तो ये जो बिजनेस में है, जैसे कार्बन एडवाइजरी और कार्बन फुटप्रिंट वाले बिजनेस में, तो ये बिजनेस बहुत ज़्यादा अभी रेगुलेटरी नहीं है और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। जिसका मन है वो इस सर्विसेज को यूज़ कर रहे हैं, जिसका मन नहीं वो नहीं करता है। तो अभी इसका टारगेट भी देखा जाए तो थोड़ा सा लंबा है। ये सारे बिजनेसेस चलेंगे, एक समय पे चलेंगे, जैसे कि दो हज़ार के सत्तर के आसपास, 2070 बहुत दूर है यहाँ से अभी, इतना लॉन्ग टर्म के लिए भी इन्वेस्ट नहीं करना है कि मतलब बुढ़ापा ही आ जाए, तो फिर तो बुढ़ापा क्या, कुछ लोग तो रहेंगे भी नहीं फिर तो, बहुत ही लंबा समय है। तो 2070 तक का तो हमें प्लान करना नहीं है। तो अभी के लिए फिलहाल 2070 इसलिए क्योंकि तब तक हम लोग को कार्बन फ्री होना है, तब तो उस हिसाब से देखो जाए तो यहाँ पे ये बिजनेसेस चलना स्टार्ट हो जाएंगे। लेकिन अभी थोड़ा सा बहुत अर्ली स्टेज है यहाँ पे, इसलिए थोड़ा सा हम कह रहे हैं कि इस बिजनेस को आप पढ़ो, देखो, इंटरेस्टिंग है, लेकिन एक तरह से इसको आप बस पढ़ो और देखो, ऑब्जर्व करो, खरीदने की जरूरत नहीं है अभी कंपनी को। खरीदोगे तो यहाँ पे फंस सकते हो क्योंकि इंटरनेशनली भी ऐसा कुछ यहाँ पे बिजनेसेस आपको देखने के लिए नहीं मिलेंगे जो सेम बिजनेस मॉडल पे काम कर रहे हैं और पैसा कमा रहे हैं, वह प्रॉफिटेबल हो बहुत ज़्यादा। तो उस हिसाब से देखा जाए तो कंपनी के अंदर अभी सिर्फ यहाँ पे ऑब्जर्व करने वाली चीज़ है। यहाँ पे एफ आईज और डी आईज की होल्डिंग भी सरप्राइजिंगली खत्म हो चुकी है, तो एक आपके लिए ये भी फैक्टर है, देख सकते हो। पब्लिक की होल्डिंग देखोगे तो पब्लिक की होल्डिंग यहाँ पे उल्टा बढ़ी जा रही है। पिछले बार जब इसको हम नेगेटिव व्यू दिए थे पहली बार जब यहाँ पे इन वाले लेवल्स पे कंपनी थी, तब बहुत से लोग उसमें नाराज़ हुए थे। एग्जैक्टली अब याद नहीं कहाँ पे, काफ़ी समय हो गया, लेकिन इसी स्पेस पे कहीं थी, तो काफ़ी लोग नाराज़ भी हुए थे, कह रहे थे कि गलत है, ये है वो है, लेकिन उसके बाद कंपनी के अंदर देखो फॉल आया था। रीजनेबल अगर पॉइंट पे आर्ग्यूमेंट करोगे तब हमें समझ में आता है, लेकिन बस इसलिए कि कंपनी यहाँ पे एक समय पे बढ़ी थी तो इसका मतलब ये नहीं कि हमेशा बढ़ती जाएगी। कुछ रीजंस होते हैं कंपनी के बढ़ने के, तो गिरने के भी रीजंस होते हैं यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे इन वाले लेवल्स पे हमने फिर से बोला था कि एक चीज़ का ध्यान रखना, ऐसी कंपनीज जहाँ पे कंपनी गिरती बहुत तेज़ है, जैसे फॉर एग्जांपल अगर यहाँ पे देखो इन वाले लेवल से इन वाले लेवल्स पे कंपनी ऑलरेडी 88% गिर चुकी है, तो क्या 88% बढ़ गिरने के बाद अगर कंपनी 20% चढ़ भी जा रही है तो कोई बहुत हीरोइज्म का काम तो किया नहीं, या ऐसा कोई बहुत ज़्यादा तगड़ा रिटर्न तो दिया नहीं कंपनी ने। 80% गिरने के बाद लाजमी है कि कंपनी 10% 20% अचानक से बढ़ जाएगी, कोई उसमें बड़ी बात नहीं है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हम जाके उसको बाय कर लेंगे। अभी भी मेरा व्यू यहाँ पे यही है सेम। अभी मार्केट मान लो कि 437 के नीचे जाती है तो और नीचे आपको जाते हुए मिल सकती है। यहाँ पे कंसोलिडेट करने के बाद अगर इसको यहाँ पे ऊपर जाना ही है तो लंबा कंसोलिडेट करना पड़ेगा और कंपनीज को अपने पोर्टफोलियो में ऐड करना पड़ेगा और तेज़ी से ऐड करना पड़ेगा, तभी जाके यहाँ पे प्रॉफिट ग्रोथ और सस्टेन करेगी। क्योंकि 80 करोड़ से 1800 करोड़ तो पहुंच गई, लेकिन 1800 करोड़ से 3000 करोड़ एक साल के अंदर नहीं पहुंच पाएगी कंपनी, तो वो सेल्स ग्रोथ डेफिनेटली नहीं मिलेगी यहाँ पे। तो अभी के लिए तो फिलहाल यहाँ पे चलेंगे, मिलेंगे अगले वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कर देना। और यही डिसीजन है मेरा कि अभी थोड़ा सा हम वेट करेंगे, ऑब्जर्व करेंगे इसको, तो इसको आप लोग याद रखना। आपकी फिलहाल जो मर्जी, आपको लगता है कि अगर यहाँ पे कंपनी भाग सकती है तो आप ले सकते हो, आप फ्री हो। बस यहाँ पे एक मेरा अपना ओपिनियन शेयर करना है अपना। तो इसी के साथ चलेंगे, मिलेंगे अगले वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कर देना, बेल आइकन वाले नोटिफिकेशन बटन जरूर दबाना और अपना कैपिटल सेफ रखना। Okay bye.